Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं TRIDENT SHARE के ऊपर। स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है, इसके पीछे का वजह क्या है, इसके ऊपर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आपको सभी पॉइंट्स बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। और साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे JKPAPER SHARE के ऊपर भी, जो स्टॉक में और कितना गिरावट हो सकता है। चलिए बात करते हैं ट्राइडेंट के शेयर के ऊपर। स्टॉक में आज के सेशन में भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिला। स्टॉक तकरीबन पॉइंट नाइन परसेंट की गिरावट के साथ जो है क्लोज हुआ है। और लास्ट अगर हम लोग सिक्स मंथ की बात करेंगे तो स्टॉक जो है मामूली one point seven two percent के तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। तो आखिर इस स्टॉक में लगातार गिरावट क्यों हो रहा है? स्टॉक ने अपना हाई लगाया था बावन पॉइंट नाइन का, उसके बाद जनवरी मंथ में ये हाई लगा था और उसके बाद लगातार स्टॉक में हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रहा है। थर्टी एट रुपीज़ का शेयर है, एक पेनी स्टॉक शेयर है, लगातार जो है कंपनी का सेल्स ग्रो कर रहा है, कंपनी का प्रॉफिट ग्रो कर रहा है, फिर भी क्यों नहीं कोई इंटरेस्टेड है इस स्टॉक को बाय करने के लिए? क्योंकि अगर देखेंगे तो काफ़ी सारे पेनी स्टॉक्स जो है आपको कई गुना हो चुके हैं। ये एक ऐसा कंपनी है जो कि लगातार प्रॉफिटेबल है, लगातार सेल्स ग्रो कर रहा है, फिर भी कंपनी यहाँ पे आपको ऊपर की साइड मूव नहीं कर रहा है, स्टॉक प्राइस मूव नहीं कर रहा है। तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर इसके बिजनेस को देखेंगे तो इसका मेजर जो बिजनेस है ट्राइडेंट का, वो आपको सबसे पहला है टेक्सटाइल, और टेक्सटाइल के बाद आपको यहाँ पे होने वाला है पेपर एंड केमिकल, जिसमें कि पेपर मेन है, यानी कि सबसे ज्यादा रेवेन्यू जो है वो आपको सतहत्तर परसेंट टेक्सटाइल से और तेरह परसेंट वो पेपर से आता है। उसके बाद वन परसेंट आपको केमिकल, वन परसेंट जो है traded sales of textile, two percent जो है अदर ऑपरेटिंग रेवेन्यू और सिक्स परसेंट जो है वो आपको यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे manufacturing of good, but major जो है वो आपको तकरीबन नब्बे इक्यानवे परसेंट रेवेन्यू जो है वो टेक्सटाइल और पेपर एंड केमिकल से आता है। तो अगर हम लोग पेपर एंड केमिकल सेक्टर के और स्टॉक्स को देखते हैं, यहाँ पे अगर हम लोग अदर स्टॉक्स को देखेंगे तो क्लियरली आपको एक बात समझ में आएगा। अंबिका कॉटन का पीई है थर्टीन पॉइंट सिक्स का, मार्केट कैप है आठ सौ अठासी करोड़ का, डिविडेंड यील्ड है two point two five percent का, नेट क्वार्टरली प्रॉफिट जो है वो थर्टीन करोड़ का है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे वर्धमान टेक्सटाइल का, पीई है ट्वेंटी पॉइंट नाइन सेवन का, मार्केट कैप है थर्टीन थाउजेंड करोड़ का, dividend yield point seven seven percent है और जो है आपको दो सौ दो करोड़ का नेट प्रॉफिट है क्वार्टरली बेसिस पे। और अगर हम लोग ट्राइडेंट को देखते हैं तो उन्नीस हज़ार करोड़ का जो है मार्केट कैप है, उन्नीस हज़ार छह सौ पैंसठ करोड़ का मार्केट कैप है। पी जो है वो आपको छियालीस पॉइंट सात एक परसेंट का है। मेजरली रेवेन्यू आपको टेक्सटाइल से आ रहा है, इसी वजह से यहाँ पे आपका कंपैरिजन जो है वो भी टेक्सटाइल सेक्टर के ही कंपनीज से हो रहा है। जरूर इस कंपनी का जो है डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, केमिकल भी है, होटल्स भी है, बट यहाँ पे मेजर रेवेन्यू जो है वो आपको टेक्सटाइल सेक्टर से ही आ रहा है। और यही वजह है जो अभी भी अगर आप देखेंगे तो इस स्टॉक का पी काफी हाई है compare to other stock. Same stock same sector में अदर स्टॉक्स का पी इससे काफी कम है। इनफैक्ट अगर सबसे बात करेंगे जितने भी यहाँ पे आपको सेवन स्टॉक है, इन सेवन स्टॉक में सबसे हाई पी जो है यहीं पे दिख रहा है। सतलज टेक्सटाइल का यहाँ पे पी हम लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है, तो उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं कर सकते हैं। बट जितना भी यहाँ पे दिख रहा है रेस्ट जो फाइव स्टॉक है यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा पी ट्राइडेंट का दिख रहा है, यानी कि कंपनी अभी भी ओवर वैल्यूड है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो लगातार सेल्स जरूर ग्रो हो रहा है, बट यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर हम लोगों को प्रेशर देखने को मिल रहा है, ये भी एक पॉइंट है। नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो नेक्स्ट जो है यहाँ पे हम लोगों को डेट लगातार इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। डेट इंक्रीज होने का एक और कारण है जो यहाँ पे कंपनी ने आपको बाईस टू पच्चीस में एक अच्छा कैपेक्स प्लान किया हुआ है। इक्कीस पॉइंट छह बिलियन डॉलर का जो है आपको इस थ्री फाइनेंशियल ईयर में कैपेक्स होने जा रहा है, तो इस वजह से भी यहाँ पे डेट आपको इंक्रीज हुआ है, क्योंकि यहाँ पे जो अगर हम लोग फाइनेंशियल देखेंगे जो कहाँ से फाइनेंस आएगा तो थ्री is to one के रेशियो में है डेट is to equity. तो यहाँ पे जो है थ्री पार्ट डेट से आएगा, वन पार्ट इक्विटी से आएगा, तो इसी वजह से जो है यहाँ पे हम लोगों को डेट इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही अगर हम लोग बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर, प्रमोटर के पास तिहत्तर पॉइंट एक नौ परसेंट का होल्डिंग है, एफ I I का के पास दो पॉइंट छह पाँच परसेंट का होल्डिंग है, एफ I I ने अपने होल्डिंग को पॉइंट वन परसेंट से इंक्रीज किया है। रेस्ट यहाँ पे पब्लिक के पास होल्डिंग है बाईस पॉइंट आठ पाँच परसेंट का, पब्लिक का होल्डिंग पॉइंट वन परसेंट से डिक्रीज हुआ है क्योंकि यहाँ पे पॉइंट वन परसेंट जो है एफ I I ने बाई किया है। तो अगर हम लोग यहाँ पे फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर बात करेंगे तो फंडामेंटली सेल्स जरूर ग्रो हो रहा है, प्रॉफिट भी ग्रो हो रहा है, कंपनी कैपेक्स भी कर रहा है, बट यहाँ पे जो है स्टॉक प्राइस में मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है। उसके पीछे का वजह है जो यहाँ पे अभी इन्वेस्टर्स को ऐसा लग रहा है जो थोड़ा और टाइम लगेगा, उसके बाद इस कंपनी में जो है आपको एक अच्छा वैल्यू मिलेगा, जितने भी फंडामेंटल इन्वेस्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ। चलिए अब बात कर लेते हैं टेक्निकली लेवल्स के ऊपर, इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए।
वीकली चार्ट्स के ऊपर आ चुके हैं। स्टॉक में एक ट्वेंटी ट्वेंटी टू में स्टॉक ने हाई लगाया था सेवेंटी रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे का और उसके बाद से स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन का डेवलपमेंट हम लोगों को दिख रहा है। इस ट्रेंड लाइन को अगर हम लोग मंथली चार्ट पे भी देखेंगे तो मंथली चार्ट पे भी क्लियरली हम लोगों को दिख रहा है। टेक्निकली अगर हम लोग यहाँ पे मंथली चार्ट पे देखेंगे तो एक बात आपको समझ में आएगा, स्टॉक ने यहाँ पे आपको फोर रुपीज सिक्सटी पैसे के लो से जो है यहाँ पे हाई लगाया था सेवेंटी रुपीज का। तो ऑलमोस्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो सेवनटीन टाइम्स का प्राइस में जंप देखने को मिला। लेकिन क्या इतने ही टाइम में सेवनटीन टाइम्स से रेवेन्यू ग्रो किया, क्या सेवनटीन टाइम्स से नेट प्रॉफिट ग्रो किया? अगर उतना ही बड़ा मोमेंटम हम लोगों को नेट प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ में भी दिखता तभी प्राइस सस्टेन करता, बट इतना ग्रोथ नहीं देखने को मिला, इसी वजह से प्राइस भी यहाँ पे सस्टेन नहीं किया। यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक एक ट्रायंगल पैटर्न में ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। स्टॉक के में हम लोगों को मोमेंटम कब देखने को मिलेगा? इस स्टॉक में मोमेंटम देखने को मिलेगा जब स्टॉक जो है वो आपको ब्रेकआउट करेगा ऊपर की साइड में इस ट्रेंड लाइन को। अभी इस स्टॉक में क्या हो सकता है, डाउन साइड में ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया है, बाउंस कर रहा है, एक रिवर्सल पैटर्न का फॉर्मेशन जरूर कर रहा है। यहाँ पे इस हाई के ऊपर जो है स्टॉक वापस से आपको अपर चैनल को, अपर ट्रेंड लाइन को टच करने के लिए जा सकता है। अगेन यहाँ पे थोड़ा सा गिरावट हो सकता है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है इस ट्रेंड लाइन का, उसके बाद इस स्टॉक में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। तो स्टॉक में अगर देखेंगे तो गिरावट लिमिटेड है, ऐसा नहीं है जो गिरावट बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेगा, थर्टी एट रुपीज से स्टॉक जो है ट्वेंटी रुपीज पे चला जाएगा, ऐसा करेक्शन अभी चार्ट पे देखने को नहीं मिल रहा है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा पेशेंस आपका टेस्ट हो सकता है। नेक्स्ट दो तीन महीना क्रिटिकल है। अगर नेक्स्ट दो तीन महीना स्टॉक इसी प्राइस में जोन में रह जाता है तो फिर एक अच्छा ब्रेकआउट हम लोगों को इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। चलिए बात करते हैं अब हम लोग दूसरे स्टॉक के ऊपर, और दूसरा स्टॉक है जेके पेपर। जेके पेपर के शेयर में अगर देखेंगे तो लगातार हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रहा है और पेपर स्टॉक्स में जो है हम लोगों को एक सेलिंग प्रेशर ऊपर के लेवल से देखने को मिल रहा है। जेके पेपर में क्या हुआ है, स्टॉक जो है ऊपर के लेवल पे चार सौ पचास के लेवल पर रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। नीचे की साइड में स्टॉक के पास जो सपोर्ट जोन है वो सपोर्ट जोन है आपको दो सौ अस्सी से तीन सौ का जोन। यहाँ पे स्टॉक जो है आपको इसी जोन से बाउंस किया, यहाँ पे बाउंस किया, अगेन इस जोन के स्लाइटली ऊपर से बाउंस किया। अभी अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है आपको नीचे की साइड मूव कर रहा है।
एक क्रिटिकल सपोर्ट है आपको ये स्विंग लो, अगर ये स्विंग लो ब्रेकडाउन होता है तो फिर स्टॉक जो है वापस से इस लेवल को हिट कर सकता है। तो अगर हम लोग मैक्सिमम डाउन साइड देखेंगे तो जेके पेपर में जो है अभी भी चालीस पचास पॉइंट का डाउन साइड हम लोगों को देखने को मिल सकता है। उसके बाद इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर निकलना स्टार्ट करता है तो फिर हम लोगों को वापस से स्टॉक में तेजी देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए जो है जेके पेपर को भी आपको अवॉइड करना चाहिए, थोड़ा सा वेट कीजिए और बेहतर लेवल मिल सकता है। I hope आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।